कशिश कह रही है यहाँ पे आ, समय को क्या लेन देन है, किधर भी एप्लीकेबल हो। इसको बोलते हैं मां कसम attitude. Whole of India including Jammu Kashmir. Sir option number, इधर कई लोग बैठे ऑप्शन नंबर पर, मेरे को क्या लेन देन है सर, किधर भी एप्लीकेबल रहने दो सर, मैं बहुत परेशान, बहुत जिंदगी खराब हो गया सर हमारा, क्या लेन देन है सर मेरे को, किधर भी एप्लीकेबल हो मेरे को, मतलब मेरे को आज तक समझ नहीं आया सर। सौ मार्क का लॉ पढ़ लिया मैंने फाउंडेशन के अंदर में, क्यों ही हम पढ़ रहे हैं मेरे को आज तक समझ में नहीं आया सर जीवन में, बहुत जिंदगी खराब हो गया हमारा। अच्छा खासा मेरी इच्छा थी सर मैं साइंस में जाऊं, साइंस में जाता, मस्त बायोलॉजी पढ़ता, केमिस्ट्री पढ़ता, केमिस्ट्री बनाता, इधर आके बैठे सर। एटलीस्ट कॉलेज जाता, फन करता, इधर आके बैठे सर जीवन में। बहुत जिंदगी खराब हो गया हमारा। आज भी निगाहें उस आदमी को ढूंढ रही है जो ये कह दे बहुत स्कोप था यहां, हमको सब समझ गया साला फाउंडेशन में कितना स्कोप था, बहुत जिंदगी खराब हो गया हमारा। मुझे ये बोल के लाया था, पता है आपको सर, नहीं नहीं सर आप सुनो, आपको पता है मेरे को घर वालों ने क्या कहा था? नहीं मुझे नहीं पता, बता क्या कहा था सर। बहुत मतलब मैं तो मैं जी मैं इस दुनिया से क्या अपना रुसवाई करूं सर, मुझे तो मेरे घर वालों ने ही पीटा है। कहना क्या चाहते हो, तुम्हारे घर वालों ने क्या किया ऐसा तुम्हारे साथ? सर मेरे घर वालों ने ना बचपन से काटा है सर मेरा, नहीं आज मुझे बोल, नहीं आज मैं बोल के रहूंगा सर, बचपन से मेरे घर वालों ने काटा है सर। क्या नहीं सर, बचपन से मेरे साथ ऐसा हुआ। पहले क्या बोलते थे मालूम है, टेंथ क्लियर कर ले बहुत मजे आएंगे, टेंथ क्लियर कर ले बहुत मजे आएंगे, फिर तो क्या है लाइफ आसान है। ईमानदारी से बता दो सर, रात रात को जग के पड़ा, दिए के नीचे पड़ा, लाइट में पड़ा, अरे जिंदगी तब खराब हो गई जब मोबाइल के टॉर्च लाइट में भी पड़ा सर, बहुत पड़ा सर, बहुत पड़ा। दसवीं पास हुआ, बराबर है। अब मुझे ऐसा लगने लग गया कि मेरी जिंदगी सॉर्टेड है रे, सॉर्टेड है, मस्त कॉलेज में जाएंगे, लड़की घुमाएंगे, समोसा खाएंगे, फ्रूटी पिएंगे, जीवन बहुत सही चल रहा था सर। इसी चक्कर में मैं ग्यारहवीं में पहुंचा, पहली पहली बार मोहब्बत की सर, पहली पहली बार किसी को देख करके ऐसा लगा हा हा हा, क्योंकि वो हमारे स्कूल में थी नहीं, और जो हमारे स्कूल में थी उसमें हमको इंटरेस्ट नहीं था, वो हमारे स्कूल में थी नहीं, तो पहली पहली बार किसी को देख के लगा आ हा हा हा। फिर काटा हमारे घर वालों ने, बोला बेटा टेंथ से कुछ नहीं होता, असली लाइफ तो ट्वेल्थ के बाद शुरू होती है, बस ट्वेल्थ क्लियर कर ले, सॉर्टेड है, एवरीथिंग is sorted, सब सॉर्टेड है, बहुत मजा आएगा ट्वेल्थ के बाद। हमारा फिर काटा सर, हम सारा फिर लग गए रेस में, हम ना सर इतने बेवकूफ लोग हैं सर, हम फिर लग गए सर रेस में, ट्वेल्थ के बाद फिर लग गए रेस में कि हाँ ट्वेल्थ क्लियर कर लो, लाइफ सॉर्टेड है। अब ना पता है बहुत दर्द है, बहुत दर्द है। फिर फिर क्या हुआ ट्वेल्थ के बाद? हाँ फिर अगले दिन हमारे मोहल्ले में ऐश्वर्या आई सर। ट्वेल्थ जब क्लियर हुआ, मेरा फिर काटा मेरे घर वालों ने। अब क्या किया तेरे घर वालों ने?
क्या बहुत जिंदगी खराब हो गया सर मेरा। मेरे घर वालों ने क्या किया मालूम है सर, ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ के बाद एक दिन मम्मी पापा ने ऐसा सुमड़ी में बैठाया मेरे को, सुमड़ी में बैठाया दोनों ने, और एकदम सीरियस, एकदम सीरियस। हाँ, और मैं मैं सर प्लान कर रहा था टेंथ क्लियर होगा, ट्वेल्थ क्लियर होगा, भाई तेरा गोवा जाएगा। कहां जाएगा? गोवा जाएगा। वो पता है हमारे साथ क्या हुआ? सेंटा आएगा, सेंटा आएगा, सबको पता है, बात समझ रहे हो? तो मेरे पप्पा मम्मी ने मेरे को सुमड़ी में बैठाया, सुमड़ी में बैठा करके क्या पूछा मालूम है, अब जीवन में आगे क्या करना है, करियर। अरे क्या करना है क्या, तुमने ही तो बोला था लाइफ सॉर्टेड है, मैं निकल पड़ा, लाइफ सॉर्टेड है, मैं निकल पड़ा। अब बारहवीं के बाद भी इन लोगों को, मेरे मम्मी पापा को क्या चाहिए, ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, क्या क्या करना है। तुमने तो बोला था ट्वेल्थ क्लियर है, लाइफ सॉर्टेड है, तो आगे पढ़ना क्यों है मेरे को? नहीं। जब ये बात हो चुकी थी कि ट्वेल्थ के बाद लाइफ सॉर्टेड है, तो आगे पढ़ना क्यों है मेरे को? मस्त कॉलेज। सर मैं आपको बताऊं, मैं आपको नहीं नहीं सर सुनो, आ, आज बात निकली है तो दूर तक जाएगी। इधर सुनो सर, इधर आओ, इधर खड़े हो आप, इधर खड़े हो सर, ठीक है। Now look at my Instagram sir, see look at my Instagram sir, ठीक है। ये झंडू लड़का है सर, झंडू लड़का है, चिंचपोकली के आगे जाने की औकात नहीं है, मनाली घूम रहा है। ये लड़की देखो सर, ये लड़की देखो सर, स्कूल में ना देखते नहीं थे इस लड़की के तरफ हम, आज देखो सर, समझ रहे हो लॉस, समझ रहे हो हमारा। ये आगे बढ़ो सर, ये लड़का सर क्या कर रहा है आपको पता है? हैकिंग कर रहा है सर। इसको देखो, कॉलेज के मजे मार रहा है सर। इसको देखो, ये पार्टी कर रही है सर। हम क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? सुबह सात बजे उठ रहे, कॉस्टिंग पढ़ रहे, नौ बजे टैक्स के अंदर में आ जा रहे जीवन के अंदर में, फिर अकाउंट्स पढ़ रहे, फिर लॉ पढ़ रहे, उसके बाद जीवन कुछ बच जाए, खत्म। बहुत काटा है सर। तो ट्वेल्थ के बाद मम्मी पापा ने मेरे को सुमड़ी में बैठाया, बोले बेटा बैठ, करियर का क्या करना है। फिर मेरे को किसी एक अनजान अंकल से मिलाया जो CA कोर्स में थे, जिनने कहा बहुत स्कोप है, बहुत स्कोप है। और जिन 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 लोगों के मम्मी पापा ने नहीं बैठाया, उनके दोस्तों के मम्मी पापा ने बैठाया और बोला ये कर रहा है तो तू भी कर ले। हम निकल पड़े सर। फाउंडेशन में आए, पता चला साला यहां तो जीवन ही बदला हुआ है, यहां तो दुनिया ही बदली हुई है। हमको क्या बोला मालूम है, हमारा फिर काटा, बोले फाउंडेशन क्लियर कर ले फिर तो बहुत स्कोप है। तीन दिन हो गए सर, स्कोप समझ नहीं आ रहा हमें। स्कोप के मामले में क्या मिला, इनकम टैक्स का स्कोप। पता चला एक्ट के चक्कर में आए थे, रूल्स भी पढ़ रहे, नोटिफिकेशन भी पढ़ रहे, सर्कुलर भी पढ़ रहे, केस लॉ भी पढ़ रहे। ये हुआ है सर हमारा स्कोप। बहुत जिंदगी खराब हो गया सर हमारा। अब क्या बोलते हैं मालूम है, बस इंटर क्लियर कर दो फिर तो फाइनल ही है। हम देखते हैं सर लाइब्रेरी में फाइनल वाले बच्चों को, उनका बहुत स्कोप दिख रहा है हमको, हमारा बहुत स्कोप है। बहुत जिंदगी खराब हो गया सर हमारा।
देखो आधे से ज्यादा बच्चे इस सच्चाई को यहां पे कबूल कर रहे हैं, आधे से ज्यादा बच्चे इस सच्चाई को यहां पे कबूल कर रहे हैं। नहीं ऐसा, अरे तुम्हारे साथ ही ऐसा नहीं हुआ, अरे सबके साथ ऐसा हुआ है। बात समझो, सिर्फ तुम्हारे साथ ऐसा नहीं हुआ, सबके साथ ऐसा हुआ है। बहुत काटा है अपने घर वालों ने अपना। बहुत स्कोप है, बहुत स्कोप है, काय का स्कोप है? सेंटा आएगा, सेंटा आएगा, किधर दिख रहा, क्या आ रहा भाई? सर आप थिएटर कर लो सर। अरे क्या थिएटर, बहुत स्कोप है बोल के मेरे को इधर डाल दिया। अच्छा खासा मैं भी थिएटर में जाने वाला था, अच्छा खासा पिक्चरों में जाने वाला था, मजाक नहीं कर रहा हूं, आज एक अच्छा कॉमेडी एक्टर होता, साइड एक्टर होता मैं, मेरे को स्कोप के चक्कर में इधर डाल दिया, है ना। और ईमानदारी से बताओ, ये इतना पार्ट तुम्हारे को अगर घर वालों के सामने कोई पर्टिकुलर वीडियो प्ले करना है ना, इतना पार्ट निकालना और घर पे टीवी पे लगा देना और मम्मी पापा के बाजू लगाना, बिल्कुल बिल्कुल मम्मी पापा के बाजू, या उस रिश्तेदार के सामने ये टीवी पे लगाना जिसने कहा था बहुत स्कोप है, बस। और अपने छोटे भाई बहनों को बैठाना, जो अभी नए नए कौले कौले बच्चे ना आठवीं दसवीं में, ऐसा उनको बैठाना, उनको बोलना देखो आज तुमको जीवन की सच्चाई दिखा रहा हूं, ऐसा टीवी पे मेरा ये वीडियो लगाना और बताना देखो ये सच्चाई है, तुमको बोल रहे हैं आज बहुत स्कोप है बेटा, फंसना मत, मैं फंसा हूं, मेरा कट तुम नहीं, दुआ देना, बड़े भाई बड़ी बहन सिखाया था। तो ऐसा ऐसा कुछ करना जीवन में, तब तुमको you know थोड़ा मजा आएगा। और मम्मी पापा के बाजू लगना। और इसके बाद क्या होगा तुम्हें पता है, पप्पा बोलेंगे देख, उसके बाद भी मैं तुमको बताता हूं क्या होगा। पप्पा बोलेंगे देखिए क्या है, ये जो सारडा जी दिख रहे हैं ना, ये, ये सारडा जी है ना CA बन चुके हैं, अभी इनकी लाइफ देख कितने मजे की, आते एक घंटा पढ़ाते चले जाते तुम्हारे को, तू सोचना उनकी लाइफ कितने मजे की है। कुछ मजे नहीं आते, कुछ मजे नहीं आते, बिलीव मी। CA बन चुके हैं, अपन सोचते मस्त सुबेरे दस बजे सो के उठेंगे, नौ बजे तो तुम्हारा बैच है, काय का स्कोप है इधर, बहुत स्कोप है, काय का स्कोप है, नौ बजे तुम्हारा लेक्चर लेना है तो उस चक्कर में मेरे को सात बजे उठना है, बहुत स्कोप है। छोड़ यार, अभी दर्द के बारे में कभी और डिस्कस करेंगे।